लोग का NCERT ZONE में HISTORY CLASS 6 को डिस्कस कर रहे हैं। इसमें हम आज चैप्टर 8 डिस्कस करेंगे। देखो चैप्टर 7 तक डिस्कस कर चुके हैं हम। इस एट चैप्टर 8 में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस करना है, Ashoka. लेकिन इससे पहले हम थोड़ा पीछे चलते हैं, क्योंकि आपको पता है थोड़ा पीछे चैप्टर में, ताकि आपको लिंक कर, कर सके आसानी से। जैसे अर्लीस्ट सिटीज़ के बारे में हमने डिस्कस किया था, जिसमें इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में डिस्कस किया था। लेकिन इस चैप्टर में बुक्स एंड बीरियल्स में चैप्टर में डिस्कस किया तो हमने महाजनपद के बारे में डिस्कस किया था, मतलब सॉरी जनपद के बारे में, जनपद जना के बारे में डिस्कस किया था। लेकिन इस चैप्टर में हमने डिस्कस किया था Maurya के बारे में। ध्यान देना, Maurya याद है ना? Maurya में हमने डिस्कस किया था कि बहुत सारे अलग-अलग राजा हुए थे। जैसे Maurya में सबसे पहले डायनेस्टी हुई थी जिसको हर्यंक डायनेस्टी बोलते हैं, फिर शिशुनाग डायनेस्टी, फिर नंद डायनेस्टी, और इस सब को हरा के ऐसी डायनेस्टी आई, ऐसी डायनेस्टी आई जिसमें आपने पिछले चैप्टर में पढ़ा था ना, नंद डायनेस्टी का जो एक राजा था धनानंद, जिसके समय में आया था अलेक्जेंडर। अलेक्जेंडर जो पूरी दुनिया को जीतने आया था, लेकिन वो फिर धनानंद के हाथी वगैरह को देख के बहुत थका, थक गया था उसका सैनिक, फिर लौट गया वो। क्लियर? तो इस पर्टिकुलर चैप्टर में Maurya के हम एक राजा के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। Maurya के तीन राजा थे सबसे इम्पॉर्टेंट। सबसे पहले थे चंद्रगुप्त मौर्य, उसके बाद था बिंदुसार, उसके बाद थे बिंदुसार के बाद थे Ashoka. ये तीनों इसलिए इंपॉर्टेंट है कि तीनों अपने मन से चलते थे। तीनों क्या थे, अलग-अलग, तीनों ने अलग-अलग धर्म को अपना लिया। जैसे चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बोला जाता है कि उन्होंने जैन मॉन्क बन गए थे, जैनिज्म को फॉलो किया था। बिंदुसार आजीविका को फॉलो किया था, सेम Ashoka बुद्धिज्म को फॉलो किया था। तो तीनों में ऐसा बोल सकते हैं कि तीनों, जैसे दादाजी, पापा और बेटा, तीनों अलग-अलग धर्म को फॉलो कर रहे हैं। तो इस चैप्टर में मेनली हमें सिर्फ Ashoka जी के बारे में डिस्कस करना है। तो चलिए शुरू करते हैं, क्योंकि पहली बार एक ऐसा राजा आया था जो बहुत स्ट्रांग था और जिन्होंने अपने राज्य को इतना ज़्यादा बढ़ाया। इसलिए सबसे पहले हमें समझना होगा कि ऐसा क्या हुआ था, ऐसा क्या हुआ था कि Ashoka इतना पावरफुल क्यों हो गया और मेन मगध ही इतना क्यों पावरफुल हुआ। सबसे पहले आपको पिछले चैप्टर में भी मैंने बताया था, सबसे पहले जैसे वैदिक एरा की बात करें, वैदिक एरा दो पार्ट में, वैदिक एरा आज से 3500 साल पहले स्टार्ट हुआ। ये दो पार्ट में डिवाइडेड था, एक है था अर्ली और एक है लेटर। अर्ली वैदिक एरा 500 साल की ऑलमोस्ट, ये भी 500 साल की ऑलमोस्ट। उसके बाद जब एक ख़त्म वगैरह होने लगा, एक इसके एंड के समय में कुछ कुछ जो राजा थे, जो इस समय जो थे वो छोटे छोटे गांव के राजा हुआ करते थे। जैसे ग्राम, ग्राम सबसे छोटा यूनिट था, ग्राम से ऊपर था विश, मतलब बहुत सारे ग्राम मिलके एक विश बनाया, बहुत सारे विश मिलके एक गण बनाए। तो जो स्टार्टिंग के राजा थे वो गण के राजा होते थे, गण के राजा। लेकिन यहाँ पे गण बना, गण अपने छोटे छोटे गणों को साथ में मिला के ज-, बना जैसे सॉरी जन बोलते हैं, जनपद, और जनपद मिलके बना महाजनपद। और सोलह महाजनपद जो बचे थे उसमें से बाद में सिर्फ चार बचे थे, जैसे मगध, अवंती, लिच्छवी और एक और कोई था। तो इन चारों को भी हरा के एक बचा बाद में मगध। मगध सबसे बाद में बचा एक ही। एक्चुअली उन्होंने लिच्छवी को उतने तरह से हराया नहीं, लिच्छवी और बाद तक चला, लेकिन मगध को, मगध सबसे पावरफुल बन गया था। लिच्छवी भी ऑलमोस्ट इनकी सॉवरेनिटी को स्वीकार कर चुका था। तो मगध सबसे, और इसके बहुत सारे कारण हैं, क्योंकि मगध आपको एरिया लगता है ना, बिहार झारखंड वगैरह वाला एरिया, यूपी वाला एरिया, यहाँ पे, यहाँ पे इनको मिल गया था जो आपको पता है, जो छोटा नागपुर के प्लेट्यू पे लोहा वगैरह मिलता था। तो हथियार के लिए, हाई क्वालिटी हथियार के लिए यहाँ से गंगा रिवर में चलती है, तो जहाँ से रिवर गुजरी, यानी यहाँ पे फसल वगैरह भी इनका अच्छा होता है, तो भाई फूड सिक्योरिटी है, हथियार हो गए, और भी कुछ कुछ चीज़ें मिल जाती थी, तो और क्या चाहिए। और मेन था सबसे पावरफुल, सबसे पावरफुल जो चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु थे, कौन थे आपको बताना है, जो अर्थशास्त्र के लेकर थे आपको बताना है। तो तो इनके मतलब उन्होंने बहुत सारे, क्योंकि उनको इतना पता था, जैसे चाणक्य मुनि है एक्चुअली नाम उनका, तो उनको इतना पता था कि, कि स्टेट को कैसे चलाना है, कि लोगों को कैसे गवर्न करना है। तो उन्होंने ये तीन चार चीज़ है जो इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले की कि इतना पावरफुल रूलर बन गया। अब Ashoka जी के बारे में डिस्कस करना है मेन। देखो ये चैप्टर स्टार्ट है Ashoka the emperor who give up war. तो आपके जो सिक्स क्लास के जितने भी NCERT है उसमें जो सबसे पहले चैप्टर स्टार्ट होता है तो उसमें एक स्टोरी बताते हैं। एक बच्ची थी, वो देखती है कि प्रिंट जो नोट थे उसमें एक तरफ तो गांधी जी का पिक था, लेकिन एक साइड में एक फ़ोटो था जो कि एक लायन का फ़ोटो था। तो उसको आश्चर्य होता है कि फिर ये कैसे आ गया। तो ये आया है एक्चुअली, एक्चुअली ये लायन कैपिटल है जो हमारे एम्बलम में भी, हमारे एम्बलम में यही है। तो वन सेक, हाँ, जो एक्चुअली आया है, जो देखो जो अशोक थे ना, मैं एक चीज़ बता दूं, अशोक अपने धर्म को, अशोक जो भी मानते थे उसको बढ़ाने के लिए या अपना प्रभाव हो सकता है उनका जहाँ जहाँ पे उनका अथॉरिटी था वहाँ पे एक पिलर बनाते थे, और पिलर के ऊपर जो एक कैपिटल टाइप का बनाते थे, ये सब आपके आगे की क्लास में और समझ में आएगा। जैसे इसको अबेकस होता था, ऊपर जानवर होता था अलग अलग, जैसे इसमें लायन कैपिटल है, उसके बाद वुल कैपिटल है। पिछले चैप्टर में हमने देखा था वुल कैपिटल के बारे में, वुल का और भी बहुत सारे जानवरों का आता था। क्लियर। तो सबसे पहले Ashoka के बारे में हम बेसिक जानकारी जान लेते हैं कि Ashoka था किस डायनेस्टी का, ये तो आपको पता ही चल गया। Ashoka था मौर्यन डायनेस्टी का।
मौर्यन डायनेस्टी का। मौर्यन डायनेस्टी का थर्ड रूलर था। पहला है चंद्रगुप्त मौर्य, फिर है बिंदुसार, ध्यान देना कंफ्यूज नहीं होना, बिंबिसार अलग है, बिंदु बिंदु। उसके बाद आता है अशोक। Ashoka का जो टाइमलाइन रहता है ना, ऑलमोस्ट तीस साल रहते हैं, अट्ठाईस तीस साल, टू सिक्सटी नाइन बीसी से लेके टू थर्टी टू बीसी तक। या हम ऐसे बोल सकते हैं आज से दो हज़ार उनहत्तर साल पहले, दो हज़ार दो सौ बाईस सौ उनहत्तर साल, सिंपल इतना याद रखो, ये टाइमलाइन आप ध्यान में नहीं रखो, ये याद रखो, क्लियर। अब देखते हैं, Ashoka was one of the greatest ruler history में, जिनका आपको इंस्ट्रक्शन और इंस्क्रिप्शन, इंस्क्रिप्शन का मतलब देखो, मान लो कहीं गवर्न कर रहे हैं, जैसे मान लो वो उनको कुछ बताना हो कि भाई आज से टैक्स इतना लगेगा, कहाँ लिखेंगे? सोशल मीडिया थोड़ी था कि सीधा ट्विटर पे बोल देंगे या गवर्नमेंट अपना साइट पे बोल देगी। तो क्या करते थे, इंस्क्रिप्शन लिखा दिया, जैसे पिलर उन्होंने ठोका, पिलर के पे लिखवा दिया कि आज से आपको वन बाई सिक्स प्रोड्यूस जो होगा वो टैक्स देना होगा। तो इसको बोलते थे इंस्ट्रक्शन, इंस्क्रिप्शन, यानी अपने इंस्ट्रक्शन को इंस्क्रिप्शन में देखते थे जो कि पिलर पे लिखा जाता था, रॉक सरफेस पे। रॉक सरफेस पे इसलिए लिखते थे कि ज़्यादा तंग वो मिटाए वगैरह नहीं, क्योंकि इन लोगों को थोड़ी पता था कि मैं पाँच साल बाद हट जाऊँगा, क्योंकि रिपब्लिक वगैरह या डेमोक्रेटिक कंट्री थोड़ी थे, इनको तो पता था जब तक जिंदा रहूँगा यही रहेगा। तो यहाँ पे बता the empire है जो Ashoka ruled was found by, तो ये तो मैंने आपको बता दिया, तेरह सौ साल, ऑलमोस्ट तेईस सौ साल से भी ज़्यादा पहले स्टार्ट किया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। चंद्रगुप्त मौर्य जिनको सपोर्ट किया जाता था चाणक्य मुनि के द्वारा, जिनको कौटिल्य भी बोलते हैं। और जो कौटिल्य मुनि के यानी चाणक्य जी के बहुत सारे आइडिया कहाँ पे लिखे हुए हैं, अर्थशास्त्र में। अब एक टॉपिक है कि डायनेस्टी क्या होती है। भाई डायनेस्टी सिंपल होती है, आपका, आपके पापा, आप, आपके बेटे, बेटा सब राज्य कर रहा है, तो इसी को तो डायनेस्टी बोलते हैं। डायनेस्टी का मतलब है सेम मेंबर का, सेम फैमिली का मेंबर बार बार राजा बन रहा है, उसको डायनेस्टी बोलते हैं। क्लियर। उसका यहाँ पे सिंपल मैप पे आते हैं। मैप में जो राजा जो Ashoka का था, Ashoka यहाँ से कंट्रोल करते थे पाटलिपुत्र, जो कि पटना जो आज का है। उसके अलावा इसका दो बहुत इंपॉर्टेंट सिटी था, तक्षशिला। तक्षशिला मेनली पढ़ाई वगैरह के लिए बहुत फेमस था, आपको नाम सुना होगा बहुत जो लोग पढ़ने, उज्जैन, उज्जैन, ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट था। Ashoka डायरेक्ट अपने यहाँ पे बैठते थे। उसके अलावा वो अपने गवर्नर वगैरह को, गवर्नर ऑब्वियसली फैमिली मेम्बर होते थे, यहाँ पे कंट्रोल करने के लिए रखते थे। इसके अलावा इनका इंस्क्रिप्शन और जगह से मिला है, ये सारा इंस्क्रिप्शन इनका मास्की से भी मिला है, ब्रह्मगिरी से मिला है, सोपारा से मिला है। तो इनसे पता चलता है कि इनका कंट्रोल मोर और लेस हर जगह था। लुम्बिनी से मिला है, रामपुरवा से मिला है, लौरिया, सारनाथ, कौशाम्बी, गुजरा, इन सब जगह से मिला है। इसका मतलब मोर और लेस कंट्रोल तो सब जगह था इनका। तो ये ऐसे राजा हुए पहली बार जिन्होंने पूरे देश को जोड़ने का ट्राई किया, पूरे देश पे इनका कंट्रोल है, इवन पाकिस्तान अफगानिस्तान में भी।
तो एम्पायर एक, एक वर्ड होता है, एम्पायर किंगडम से कैसे डिफरेंट है? ऑब्वियसली सिर्फ साइज का डिफरेंस है। आपका अथॉरिटी बहुत लंबा चौड़ा होगा, बहुत दूर तक होगा, तो आप ऑब्वियसली एम्पायर बन, बन गए। तो अब क्वेश्चन उठता है कि इसको कंट्रोल, ऑब्वियसली आप ज़्यादा, आपको ज़्यादा दूर तक आपको कंट्रोल करना है, ज़्यादा एरिया को कंट्रोल करना है, आपके पास ज़्यादा टैक्स के थ्रू पैसा चाहिए, क्योंकि आपको आर्मी को भी तो पैसे खर्चा करना है आर्मी पे। तो अब रूल कैसे करते थे? देखो पाटलिपुत्र वाला क्योंकि मेन सिटी थी वहाँ पे तो डायरेक्ट कंट्रोल करते थे। उसके बाद अपने फैमिली मेम्बर यानी अपने ऑफिशियल को भेजते थे। सिंपल सिंपल नॉर्मल था ये, तो बहुत अच्छे से निभाते थे। एक मेन सेंटर है, उसके अलावा जो नीचे वाला सेंटर है उस पर गवर्नर भेज दो। सिंपल जो अभी चल रहा है ना, यहाँ पे प्रेसिडेंट है और यहाँ पे बहुत सारे गवर्नर है, ये इनडायरेक्टली इनडायरेक्टली थोड़ा थोड़ा कंट्रोल यहाँ पे कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। उसके बाद कहाँ कहाँ पे मिला वो हमने देख लिया। उसका ट्रिब्यूट क्या है? देखो टैक्स के अलावा एक ट्रिब्यूट होता है। ट्रिब्यूट का टैक्स तो होता है जो रेगुलर लिया जाता है। ट्रिब्यूट का मतलब है कि आपने ज़मीन खरीदा, आपने कुछ खुशी खुशी राजा को दे दिया। खुशी खुशी का मतलब ज़रूरी नहीं है अब सिर्फ खुशी, थोड़ा कभी मन नहीं हो तो भी देना है कि आप ये पर्टिकुलर चीज़ करोगे तो इसमें ट्रिब्यूट कुछ पार्ट तो राजा को होना चाहिए। क्लियर। उसके बाद जब राजा कैपिटल सिटी में निकलते थे तो पालकी में जाते थे। ये सिंपल बात लिखा हुआ है कि जाते थे तो यहाँ जाते थे तो बहुत से लोग यहाँ पे मिलते थे और क्लियर। उसके बाद Ashoka यूनिक रूलर इसलिए थे क्योंकि उन्होंने इंस्क्रिप्शन लिखवाए हैं। इंस्क्रिप्शन बहुत सारे, और इंस्क्रिप्शन में ध्यान देना, इंस्क्रिप्शन ये नहीं कि भाई संस्कृत लैंग्वेज में लिखा दिया कोई पढ़े ही नहीं और बाद में उस पर लोगों को हरास करे कि भाई हम तो लिख दिए थे कि वन बाई सिक्स आपको टैक्स देना है और आपने पढ़ा ही नहीं, तो बोला सर हमको पढ़ने कहाँ था संस्कृत। ये ऐसा उन्होंने नहीं किया, उन्होंने प्राकृत लैंग्वेज में लिखा, इवन ब्राह्मी स्क्रिप्ट। और स्क्रिप्ट और लैंग्वेज में एक मैं छोटा वीडियो बनाऊंगा, अगर आपको कन्फ्यूजन हो तो, कन्फ्यूजन हो तो जैसे, जैसे सिंपल हम बता दो, स्क्रिप्ट होता है जैसे ए बी सी डी से जो जेड तक है ना सिंपल, और इससे आप कितना लैंग्वेज लिख सकते हैं, इससे आप, इससे आप लिख सकते हो जर्मनी का लैंग्वेज, इसी से आप लिख सकते हो यू एस ए का लैंग्वेज, इसी से आप लिख सकते हो यूके का लैंग्वेज। इसको हमारा अपना लैंग्वेज थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है ना हमारा, जैसे हम कलर में एल ओ यू आर देते हैं और यू एस ए वाला C O C O L O R देता है, ऐसे ऐसे वर्ड जो होते हैं। तो देखो सेम स्क्रिप्ट से हमने अलग लैंग्वेज लिखा, उसने अलग लैंग्वेज लिखा। Ashoka ने कलिंग में, कलिंग है कहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, कलिंग उड़ीसा के कोस्ट पे है, यहाँ पे है ना कलिंग। कलिंग को उन्होंने हरा दिया। कलिंग को इसलिए, कलिंग को इस हराना इसलिए उन्होंने सही समझा क्योंकि कलिंग उस समय बहुत रिपब्लिक हुआ करता था, मतलब वो काफ़ी डेमोक्रेटिक राज्य टाइप का था, काफ़ी डेमोक्रेटिक था, तो उसने लड़ाई में हरा दिया। लेकिन इतना वायलेंस देखा, इतना वायलेंस देखा कि जितने लोग मरे हैं, जैसे मान लो कोई एक लाख लोग मरा है तो एक लाख के अलावे एक लाख फैमिली से कोई ना कोई मरा है भाई, एक लाख के साथ पाँच लोग और मरे हैं, क्योंकि हर फैमिली हो सकता है उसका मेन जो ब्रेड अर्नर था, क्योंकि आपके फैमिली किसी फैमिली के जो फादर की डेथ हो गई, ब्रेड अर्नर तो यही था ना, तो बाकी चार पाँच लोग हैं तो रोएंगे ही ना रोएंगे। क्लियर। तो Ashoka को लगा यार नहीं, अब हम ऐसे नहीं जीतना है, क्योंकि अब लड़ाई झगड़ा से नहीं जीतना है, अभी हमें प्यार से जीतना है। तो अभी हमें लोगों का हार्ट चेंज करना है, अपने हार्ट चेंज करना है, उनको उनके दिल में बसना है। तो उन्होंने शुरू किया कि चलो भाई धर्म को अपनाते हैं, अपने धर्म को फैलाते हैं, धम्मा जिनको बोलते थे, और धम्मा क्लियर। तो Ashoka का धम्मा क्या था, ध्यान देना, अशोक बुद्धिस्ट से बहुत ज़्यादा, महात्मा बुद्ध से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे। तो महात्मा बुद्ध के एक शिष्य थे, क्योंकि महात्मा बुद्ध तो अभी तक मर चुके थे, तो महात्मा मतलब, अ, महात्मा बुद्ध अभी तक परिनिर्वाणा में हो चुके थे, अ, ठीक है ना। और महात्मा बुद्ध के एक शिष्य थे उपा गुप्ता, मतलब ऐसे, अ, उप, ऐसा शिष्य नहीं बोल सकते, मतलब जिन्होंने बुद्धिस्ट को अच्छे से फॉलो किया, तो बुद्धिज्म को फॉलो कर रहे थे उपा गुप्ता। तो उपा गुप्ता आए, Ashoka को बहुत समझाया, Ashoka गुप्ता उनके बात समझ भी गए। तो अब Ashoka धम्म को फैलाने लगे, धम्म जी बोलते हैं, और धम्म को फैलाने का मतलब था कि वो बुद्ध के बहुत सारे आइडियोलॉजी को फैला रहे थे। लेकिन ध्यान देना, एज डायरेक्ट वो बुद्ध के द-, अ, अ, एज सच बुद्ध के हर एक चीज़ से वो राज़ी नहीं हो गए थे, हर एक चीज़ से राज़ी नहीं हुए थे। उसमें से जो जो अच्छा अच्छा लग रहा था ना, Ashoka बस उसे चुन रहे थे, पिक करके, और वो लोगों में फैला रहे थे। जैसे रिस्पेक्ट करना है, जैसे स्लेव वगैरह का रिस्पेक्ट करना है, अपने बड़े को रिस्पेक्ट करना है, जो नौकर आपके घर काम करे उसका रिस्पेक्ट करना है, किसी को दुख दर्द नहीं पहुंचाना है, ऐसी ऐसी बातें। और इवन सिंपल ऐसा नहीं, ऐसा नहीं था कि Ashoka सिर्फ बोल रहे थे भाई, उन्होंने ऐसा मिनिस्टर भी अब, अ, मतलब ऑफिशियल भी अपॉइंट कर लिया जिसको धम्मा महामाता बोलते थे। धम्मा महामाता का काम ही यही था कि अब धम्म को फैलाना, धम्म की टीचिंग को फैलाना लोगों तक, इधर उधर हर जगह फैलाना। क्लियर। इवन Ashoka अपने, मैं बताया कि Ashoka पिलर पे, अब Ashoka पिलर था, इवन पिलर तो कम ही थे, उसके अलावा बहुत सारे इंस्क्रिप्शन थे, जैसे बोर्ड टाइप का कहीं लगा दिया, यहाँ पे Ashoka ने बहुत सारे इंस्क्रिप्शन लिखा दिया। इवन ऐसा नहीं था Ashoka कि चलो अपने देश तक ही रहते, आगे नहीं जाते, उन्होंने बुद्ध के धर्म को फैलाना स्टार्ट किया, सीरिया, इजिप्ट, ग्रीस, श्रीलंका, हर जगह उन्होंने स्टार्ट किया। इवन श्रीलंका में उन्होंने अपने बेटा बेटी को भी भेजा था, जैसे महेंद्र और महेंद्र उनका बेटे, बेटा का नाम था, और सबिता करके कुछ उनकी बेटी का नाम था। और इवन जो, अ, ओरिजिनल टी था ना, जो बोधि वृक्ष, उसका एक पार्ट भी भेजा था उन्होंने श्रीलंका में। और बुद्ध का मेन मानना क्या था, और एक और चीज़, बुद्ध लुम्बिनी भी कहते हैं जहाँ पे महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ, मा-, हाँ, सॉरी, Ashoka लुम्बिनी भी गए थे जहाँ पे महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था। इवन सारनाथ भी गए थे, सारनाथ का पिलर तो आपको पता ही है। क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे। अब Ashoka का मैसेज क्या क्या था, Ashoka सिंपल कैसी कैसी बात करते थे। सबसे पहले देखो दीज आर बीइंग जेंटल अपने स्लेव के प्रति, सर्वेंट के प्रति, अपने बड़ों का रिस्पेक्ट करो। क्रिएचर, जो जितने सारे लोग हैं, जितने क्रिएचर हैं, उनके प्रति दया होना चाहिए। ऐसा नहीं भाई वो जानवर है मैं उसके प्रति क्यों दया करूँ, सबके प्रति दया होना चाहिए। ब्राह्मण को, मॉन्क्स को गिफ्ट दो। और it is both wrong to praise one's, मतलब ये बहुत गलत है कि मैं अपने धर्म को प्रेसाइज कर रहा हूँ, दूसरे को नीचा गिराना चाह रहा हूँ। मैं अपने को फॉलो कर रहा हूँ मुझे और आपका रिस्पेक्ट कर रहा हूँ, मुझे आपसे कोई लेना देना नहीं, बस आपका आपके धर्म का रिस्पेक्ट कर रहा हूँ। If one praise one's own religion while criticising another, one is actually doing greater harm to one. Obviously simple बात बोले, अगर आप दूसरे के धर्म को धर्म को के खिलाफ बोल रहे हैं, इसका मतलब आपके धर्म में कुछ ना कुछ ऐसा गलत सिखाया गया है जो आपको ऐसे बोलने पर मजबूर किया जा रहा है। क्लियर? सिंपल बात हो गई। ये सिंपल, ये चाइना का चाइनीज वॉल जो बना है वो ऑलमोस्ट यहाँ पे बताया गया है कि somewhat before the time Mauryan empire, इतना समय चाइना बिगन, इसी समय के आसपास चाइना ने अपना वॉल बनाना स्टार्ट किया था। तभी तो चाइना ने अपना वॉल स्टार्ट किया था बनाना, बहुत सा साल लगे थे, ऑलमोस्ट 2000 साल लगे थे। तभी तो जो आ, क्या बोलते हैं, जो मेडिएवल पीरियड में जो जो राजा वगैरह आए थे, तो हो सकता है उसमें से कुछ चाइना की तरफ जा चले जाते, लेकिन उसमें से धीरे धीरे वॉल बन रहा था तो सारे के सारे इंडिया की तरफ आने लगे और सब हम पे कब्जा जमा रहे थे। क्लियर? यही चैप्टर है, ख़त्म ख़त्म। अब स्टार्ट करेंगे हम, कौन सा चैप्टर है देखता हूँ। Thank you, thank you so much. अगर आपको अच्छा लगता है तो बताइए, और ये भी बताइए कि आपको अगर पसंद नहीं है तो क्या नहीं पसंद है, और ताकि मैं उसमें बदलाव कर सकूं, ताकि अगली बार आप देखो तो आपको पसंद आ जाए। लो, thank you, thank you so much.